मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखित उपन्यास गबन का भाग इक्यावन। दारोगा घर जाकर लेट गए। ग्यारह बज रहे थे, लेकिन जब नींद खुली तो आठ बज गए थे। उठकर बैठे ही थे कि टेलीफोन पर पुकार हुई। जाकर सुनने लगे। डिप्टी साहब बोल रहे थे, इस रमानाथ ने बड़ा गोलमाल कर दिया है, उसे किसी दूसरी जगह ठहराया जाएगा। उसका सब सामान कमिश्नर साहब के पास भेज देना होगा। रात को वह बंगले पर था या नहीं था? दारोगा ने कहा, जी नहीं, रात वो मुझसे बहाना करके अपनी बीवी के पास चला गया था, उसे कुछ समझाना चाहता था। टेलीफोन से आवाज आई, तुमने उसको क्यों जाने दिया? हमको ऐसा डर लगता है कि उसने जज के सब हाल कह दिए हैं। मुकदमा का जांच फिर से होगा। आपसे बड़ा सा भारी सा ब्लंडर हुआ है, सारा मेहनत पानी में फिर गया। उसको जबरदस्ती रोक लेना चाहिए था। दारोगा बोला, तो क्या वह जज साहब के पास गया था? डिप्टी ने कहा, हाँ साहब, वहीं गया था और जज भी कायदा को तोड़ दिया। वह फिर से मुकदमा का पेशी करेगा। रमा अपना बयान बदलेगा। अब इसमें कोई डाउट नहीं है और यह सब आपका बंगलिंग है। हम सब उस बाढ़ में बह जाएगा। जोहरा भी हमें दगा दिया। दारोगा उसी वक्त रमानाथ का सब सामान लेकर पुलिस कमिश्नर के बंगले की तरफ चले। रमा पर ऐसा गुस्सा आ रहा था कि पावे तो समूचा ही निकल जाए। कमबख्त को कितना समझाया, कैसी कैसी खातिर की, पर अंत में दगा कर ही गया। इसमें जोहरा की भी साठ गांठ है। बीवी को डांट फटकार करने का महज एक बहाना था। जोहरा बेगम की तो आज ही खबर लेता हूं, कहाँ जाती है, देवी दिन से भी समझूंगा। एक हफ्ते तक पुलिस कर्मचारियों में जो हलचल रही उसका जिक्र करने की कोई जरूरत नहीं। रात की रात और दिन के दिन इसी फिक्र में चक्कर खाते रहते थे। अब मुकदमे से कहीं ज्यादा अपनी फिक्र थी। सबसे ज्यादा घबराहट दरोगा को थी। बचने की कोई उम्मीद नहीं नजर आती थी। इंस्पेक्टर और डिप्टी दोनों ने सारी जिम्मेदारी उन्हीं के सर डाल दी और खुद बिल्कुल अलग हो गए। इस मुकदमे की फिर पेशी होगी, इसकी सारे शहर में चर्चा होने लगी। अंग्रेजी न्याय के इतिहास में यह घटना सर्वथा अभूतपूर्व थी।
कभी ऐसा नहीं हुआ। वकीलों में इस पर कानूनी बहसें होती। जज साहब ऐसा कर भी सकते हैं? मगर जज दृढ़ था। पुलिस वालों ने बड़े बड़े ज़ोर लगाए। पुलिस कमिश्नर ने यहाँ तक कहा कि इससे सारा पुलिस विभाग बदनाम हो जाएगा। लेकिन जज ने किसी की नहीं सुनी। झूठे सबूतों पर पंद्रह आदमियों की ज़िंदगी बर्बाद करने की ज़िम्मेदारी सिर पर लेना उसकी आत्मा के लिए असह्य था। उसने हाईकोर्ट को सूचना दी और गवर्नमेंट को भी दे दी। इधर पुलिस वाले रात दिन रमा की तलाश में दौड़ धूप कर रहे थे, लेकिन रमा न जाने कहाँ छिपा था कि उसका कुछ पता ही नहीं चल रहा था। हफ्तों सरकारी कर्मचारियों में लिखा पढ़ी होती रही। मनो कागज़ स्याह कर दिए गए। उधर समाचार पत्रों में इस मामले पर नित्य आलोचना होती रहती थी। एक पत्रकार ने जालपा से मुलाकात की और उसका बयान छाप दिया। दूसरे ने जोहरा का बयान छाप दिया। इन दोनों बयानों ने पुलिस की बखिया उधेड़ दी। जोहरा ने तो लिखा था कि मुझे पचास रुपए रोज इसलिए दिए जाते थे कि रमानाथ को बहलाती रहूँ और उसे कुछ सोचने का, विचार करने का अवसर ही ना मिले। पुलिस ने इन बयानों को पढ़ा तो अपने दांत पीस लिए। जोहरा और जालपा दोनों कहीं और जा, जा छिपी। नहीं तो पुलिस ने ज़रूर उनकी शरारत का मज़ा चखाया होता। आखिर दो महीने के बाद फैसला हुआ। इस मुकदमे पर विचार करने के लिए एक सिविलियन नियुक्त किया गया। शहर के बाहर एक बंगले में विचार हुआ, जिसमें ज़्यादा भीड़ भाड़ न हो, फिर भी रोज दस बारह हज़ार आदमी जमा हो जाते थे। पुलिस ने एड़ी चौटी का ज़ोर लगाया कि मुलजिमों में कोई मुखबिर बन जाए, पर उसका उद्योग न सफल हुआ। दरोगा जी चाहते तो नई शहादतें बना सकते थे, पर अपने अफसरों की स्वार्थपरता पर वह इतने खिन्न हुए कि दूर से तमाशा देखने के सिवा और कुछ न किया। जब सारा यश अफसरों को मिलता और सारा अपयश मातहतों को तो दरोगा जी को क्या गरज पड़ी थी कि नई शहादतों की फ़िक्र में सर खपाते? इस मामले में अफसरों ने सारा दोष दरोगा की ही सर मढ़ा। उन्हीं की बेपरवाही से रमानाथ हाथ से निकला। अगर ज़्यादा सख्ती से निगरानी की जाती तो जालपा कैसे उससे खत लिख सकती और वह कैसे रात को उससे मिल सकता था? ऐसी दशा में मुकदमा उठा लेने के सिवा और क्या किया जा सकता था? तबेले की बला बंदर से गई। दरोगा तनज्जुल हो गए और नायब दरोगा का तराई में तबादला कर दिया गया।
जिस दिन मुलजिमों को छोड़ा गया, आधा शहर उनका स्वागत करने को जमा था। पुलिस ने दस बजे रात को उन्हें छोड़ा, पर दर्शक जमा हो ही गए। लोग जालपा को भी खींच ले गए। पीछे पीछे देवीदीन भी पहुँचा। जालपा पर फूलों की वर्षा हो रही थी और जालपा देवी की जय इन नारों से आकाश गूंज रहा था। मगर रमानाथ की परीक्षा अभी समाप्त नहीं हुई थी। उस पर दरोग बयानी का अभियोग चलाने का निश्चय हो गया।